उनकी टीम अभी भी पंद्रह अंकों का लीड बना करके रखी है। और narender कंडोला वक्त निकालते हुए,
वक्त निकालेंगे। और यहाँ पर kabaddi लवर्स देखिए, pawan के फैन क्लब देखिए, हर जगह जहाँ pawan जाता है वहाँ पर उनके फैन मौजूद ही रहते हैं। तो बहुत मेरा भी फेवरेट प्लेयर है pawan. यहाँ पर एक कुछ फेवरेट काम किया पल्ले ने telengana के लिए। चलो यहाँ पर ऑल आउट हो सकता है क्या chandigarh? क्या अगर ये टैकल सक्सेसफुल, यहाँ पर एक मोमेंट देखेंगे, किक करने का प्रयास था, सामने लेफ्ट कॉर्नर आया था और ये हैंड टच किया, लेकिन अभी ये ऑल आउट नहीं, नहीं मौका नहीं देने वाले हैं। narender एक पॉइंट लेके जा रहा है वापस।
जी हाँ, तीस और पंद्रह narender कंडोला, और दो मिनट से कम का खेल शेष है। यहाँ पे सभी खिलाड़ी इंतजार कर रहे हैं pawan शेरावत।
pawan शेरावत का इंतजार, और pawan आ गया मैट पे। मैं कहूँगी, अ, यहाँ पर अभी जो सीन है, मतलब अगर ये सुपर टैकल सिचुएशन ऑन है, अगर रेडर दो पॉइंट ले जाए तो क्या chandigarh ऑल आउट होगी या ये बचा लेंगे और pawan ने गलती की?
और pawan अपने साथी को देख रहे थे कि भाई तुम क्यों नहीं आए, मैं वहां पकड़ रहा था, मुझे आप अकेले छोड़ दिए हो।
pawan का ऐसा एटीट्यूड है, मुझे बहुत अभी कॉम बॉक्स में बैठी हूँ लेकिन मैं बहुत हंस रही हूँ क्योंकि लुक एट this, वो कितना इजी वे से खेल रहा है, मतलब एकदम फ्री खेल रहा है क्योंकि उसके टीम ने उतनी लीड ले चुके हैं, उसकी टीम मतलब लीड कर रही है, तो वो थोड़ा इजी इजी खेल रहा है pawan.
जी हाँ, और यहाँ पे ब्रेक लिया गया है और ये ज़रूरी भी है ना कि आपको पता होना चाहिए, चाहे kabaddi का मैदान हो, ज़िंदगी की मैदान हो, वहाँ पे रेस्ट कब लेना है और कब अपना वो जो फिफ्थ गियर उस मोड में आपको आना है, वो बिल्कुल आपको पता रहना चाहिए। chandigarh यहाँ पे पहले हाफ में बखूबी शानदार खेल दिखाते हुए बत्तीस और सोलह का स्कोर है और देखिए पूरे सात खिलाड़ी यहाँ मौजूद है। वहां पर बोनस दिया गया है narender कंडोला को और उन्हें इनवाइट किया जा रहा है कि अगर पॉइंट चाहिए तो अंदर तक आइए। क्या यहाँ पर कंडोला साहब ने कुछ टच पॉइंट्स लिए हैं?
एटीट्यूड से तो मुझे ऐसे दिख रहा है कि लिए हैं और पूछ रहे पीछे मुड़ के कि क्या करूं, वापस आऊं कि नहीं आऊं, क्योंकि अकेले बचे हैं वो, वो और <laughs> यहाँ पर pawan की नजरें टिकी है, वहां पर क्या होने वाला है, अभी ऑल आउट होने वाली है chandigarh, लेकिन एक पॉइंट लिया है यहाँ पर, यहाँ पर वापस सुपर टैकल सिचुएशन ऑन है और ये, ये, ये वापस रेडर सक्सेसफुल, पल्ले, पल्ले एक किक की और एक पॉइंट लेके गया।
जी हाँ, एक पॉइंट और फिर से वही दृश्य देखने को मिल रहा है। चौंतीस और सत्रह का स्कोर है। narender कंडोला साहब यहाँ पे रेड लगाने के लिए आए हैं। बोनस तो निश्चित रूप से उन्हें दे दिया गया है। सभी खिलाड़ी बिल्कुल एंड लाइन से सट कर खड़े हैं और लगातार narender कंडोला को कहा जा रहा है, यहाँ पर कंडोला साहब आप फंस गए हैं, कोई मौका नहीं। और जिस ऑल आउट का हम इंतजार कर रहे थे कि मैच में वापसी होगी, telengana ने एक छोटा सा मिनी कमबैक किया है।
मिनी कमबैक किया है, लेकिन यहाँ पर narender कंडोला का क्या सुपर टेन हुआ है इस बोनस के साथ? क्योंकि रेड के, रेड के लिए आए थे तो नौ पॉइंट तो उन्होंने अर्जित किए थे, लेकिन शायद ये बोनस है और सुपर टेन उनका हुआ है। यहाँ पर हाफ टाइम और chandigarh यस थर्टी फाइव और telengana बीस, पंद्रह पॉइंट की लीड chandigarh के पास है, हाफ टाइम स्कोर।
जी हाँ, मैच समरी पे नजर डालेंगे। Match summary, match number six, पैंतीस और बीस का ये स्कोर। रेडिंग में भी chandigarh आगे है बाईस और तेरह। टैकल्स लगभग बराबर, एक तरफ है सात chandigarh, पांच telengana। All outs की बात करेंगे तो दो पॉइंट मिले हैं telengana को, चार पॉइंट मिले हैं chandigarh को, एक्स्ट्राज में दो पॉइंट। लेकिन सुपर रेड्स और सुपर टैकल्स की बात करेंगे तो वहां पर telengana ने बाजी मार ली है और अभी तक का जो प्रदर्शन है उसमें narender कंडोला बेस्ट रेडर रहे हैं फिलहाल तक, और विशाल भारद्वाज, विशाल भारद्वाज तीन पॉइंट बेस्ट डिफेंडर अभी तक।
यहाँ पर मैच समरी के स्ट्राइक रेट देखेंगे तो telengana का पच्चीस में से आठ सक्सेसफुल रेट स्ट्राइक रेट है, chandigarh का पच्चीस और फिफ्टीन, मतलब स्ट्राइक रेट में भी, अ, चलो लीड कर रहा है chandigarh, लेकिन telengana भी कुछ पीछे नहीं है। अभी सेकंड हाफ बचा है तो कमबैक करने के चांसेस है, थोड़ा ईज में जा रहे हैं chandigarh. और यहाँ पे तो क्या सब्स्टिट्यूट हो रहा है, रिवाइवल हो रहा है? हाँ, रिवाइवल हुआ है शायद से।
जी हाँ, यहाँ पे हम थोड़े से Highlights को देखते हुए राकेश ने नौ पॉइंट और उनका स्ट्राइक रेट है हंड्रेड परसेंट।
जिस तरीके से उन्होंने पॉइंट्स लिए राकेश ने, अ, सुपर रेड उनकी हुई थी और जिस तरीके से telengana का डिफेंस उन्होंने तोड़ा, तो मुझे ऐसे लग रहा है कि chandigarh के, अ, टीम से अगर राकेश लीड कर रहे हैं रेडिंग डिपार्टमेंट में, अच्छे खासे दो कॉर्नर मौजूद है chandigarh के पास, तो pawan को टेंशन की कुछ बात नहीं है, क्योंकि आगे आने वाले मैचेस और टफ होंगे और उसकी एनर्जी उनको बचा के रखनी है, क्योंकि उनको पता है कि अगर फ्यूल मेरे, अ, गाड़ी का कम हो जाएगा तो मेरी गाड़ी नहीं चलेगी। और यहाँ पर रेड कर, अ, telengana के, अ, रेडर को जिस तरीके से chandigarh के डिफेंस ने, अ, रोका, बात करूंगी खासकर विशाल भारद्वाज की, पल्ले हो, शिव कुमार हो, राजू, जिस तरीके से उन्होंने टैकल की, एंकल होल्ड किया, फ्रंटल ब्लॉक किया, तो काबिले तारीफ था। और जिस तरीके से उनके डिफेंस में से मिस्टेक भी हुई telengana के, तो इसके लिए अभी chandigarh ये इतना लीड कर रही है। और हाफ टाइम मैच शुरू हुआ है नवनीत यहाँ पर।
जी हाँ, हाफ टाइम शुरू हुआ है। यहाँ पे हनुमंतु telengana की तरफ से रेड लगाने आए थे और उन्हें पकड़ा गया है। एक और पॉइंट यहाँ chandigarh को मिलेगा और बहुत ही प्यार से, बहुत ही मोहब्बत से ये गेम होता हुआ सैंतीस और बीस। थोड़ा सा मैं चाहता हूँ कि telengana यहाँ पे अग्रेसिवनेस दिखाए, लगातार वो पीछे खेल रही है। विशाल यहाँ पे, विशाल चहल चहल कर्मी करते हुए पूरे कोर्ट को कवर कर रहे हैं।
यस, चहल और पहल दोनों करनी पड़ती है क्योंकि kabaddi गेम ही वैसे। और डिफेंस को डिसबैलेंस किया, लेकिन काबिल तारीफ एंकल होल्ड किया, डाइविंग एंकल होल्ड किया विशाल। मतलब क्या कहूँ, ये एक्शन जैसे ही राइट कॉर्नर आया देख सकते विशाल ने जंप करने की मोमेंट ली, लेकिन जंप इन मोमेंट में भी उन्होंने एंकल होल्ड किया, पकड़ के रखा ग्रिप को।
जी हाँ, मैच से लेकिन अगर ग्रिप की बात करेंगे तो telengana से अभी फिलहाल ग्रिप बहुत दूर है। ग्रिप बनाया है chandigarh ने और narender कंडोला, उनका प्रदर्शन रहा है अग्रणी। फिर से एक बार लग रहा है, जी हाँ, यहाँ पे narender जाएँगे, नहीं राकेश यहाँ पर गए हैं।
राकेश तो अभी थोड़ा टाइम पास करेंगे, वक्त निकालेंगे, वक्त काटेंगे, क्योंकि उनको एक बात पता है, अगर एग्रेसिवली वो खेलेंगे इतना लीड हासिल करने के बाद तो शायद से telengana का डिफेंस एग्रेसिव होके हावी हो सकता है उनके रेडर के ऊपर। ऐसी kabaddi की मैचेस हुई है कि इस गलतियों के वजह से अच्छी अच्छी टीम लीड लेके भी हारती हुई नजर आई है नवनीत।
जी हाँ, इसीलिए ज़रूरी है कि कभी-कभी होता है ना, जब हम एग्ज़ाम देते हैं मेघाली, और अगर पास मार्क्स बीस नंबर है तो उस हिसाब से पेपर दीजिए, और चालीस नंबर है तो उस हिसाब से दीजिए, और कभी-कभी कोई पेपर में अस्सी परसेंट भी पास मार्क्स रहता है, तो जैसा मौका वैसा ही आपको मारना पड़ेगा चौका। लेकिन यहाँ पर चौका मारा है chandigarh की टीम ने फिर से एक बार।
राइट इन पे खड़े थे pawan सहरावत। pawan कहाँ कहाँ से टैकल करेंगे पता नहीं रहता नवनीत, मतलब रेडर को चौकन्ना रहना पड़ेगा यहाँ पर। राइट कॉर्नर से टैकल की, राइट इन से टैकल की, एडवांस टैकल यहाँ पर प-, pawan ने किया। यहाँ पर विशाल चहल रेड के लिए चहल पहल उनकी चालू है। पहले रेड में उन्होंने अच्छा खासा एक पॉइंट लेके तो गए थे, लेकिन मुझे नहीं लगता खाली हाथ वापस अपने कोर्ट में।
जी हाँ, और आप कह रहे थे कि pawan कहाँ कहाँ से आ जाते हैं पता नहीं चलता, तो बात है pawan का मतलब होता है हवा, और हवा तो हर तरफ है ना।
यस।
सही सही कहा आपने अ, मतलब अ, pawan जी, pawan वायु का वेग, उनका वेग कोई पकड़ नहीं सकता, उनकी गति को कोई रोक नहीं सकता। अगर उनकी गति को रोकना है तो एक्स्ट्रा अफोर्ड सामने वाले को ले, लेने पड़ेंगे, मतलब बहुत बड़ा पहाड़ खड़ा पड़ कर, खड़ा करना पड़ेगा वहां पर। और विशाल चहल वापस से उन्होंने एक पॉइंट यहाँ पर अर्जित किया है। हम युवा रेडर है, अच्छे रेडर है, मतलब स्किल भी उनकी अच्छी दिख रही है यहाँ पर जिस तरीके से वो खेल रहे हैं। लेकिन चैलेंजिंग आगे यहाँ पर देखिए एक अच्छा किक किया इन्होंने कॉर्नर के ऊपर, लेफ्ट कॉर्नर के ऊपर, सामने वाले डिफेंस को मौका नहीं दिया। और ये ब्लॉक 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 क्या हो रहा है, क्या क्या रेडर सेफ है? नहीं, रेडर आउट।
जी हाँ, रेडर आउट और 39-21 ये स्कोर है। देखिए किस तरीके से यहाँ पर रेडर आउट हुआ है, इसका रीप्ले एक बार हम फिर से देखेंगे। और फ्रंटल ब्लॉक आया, नीचे से फोर्स लगाए, अकेला खिलाड़ी और वहां पर हिम्मत नहीं हारे और फिर बहुत अंत में बाकी खिलाड़ियों का साथ मिला। लेकिन वो जो ऐसा लग रहा है यहाँ पर, राकेश साहब आप कह रहे थे कि टाइम पास कर रहे हैं, और टाइम पास के साथ क्या उन्हें चाय भी दे दिया जाए, क्योंकि कुछ कर ही नहीं रहे। कम से कम एटलीस्ट वहां पे चाय पियेंगे तो देह में गर्मी बनी रहेगी।
ऑलरेडी अहमदनगर में बहुत गर्मी है यहाँ पर, तो मुझे ऐसे लगता है चाय के अलावा उनको नींबू शरबत या कुछ अलग कोल्ड ड्रिंक <laughs> दी जाए, क्योंकि बहुत रिलैक्स फील कर रहे हैं। और ये विशाल भारद्वाज का इन्होंने पॉइंट लिया है, बहुत बड़ा पॉइंट लिया है इन्होंने। चलो अभी सेकंड हाफ है तो देख सकते हैं एडवांस में आया विशाल और नज़र थी, तो यहाँ पर क्या विशाल को हैंड टच किया कि लेफ्ट कर, या विशाल को हैंड टच किया और विशाल चहल रेड के लिए।
जी हाँ बिल्कुल, और आपने कहा बहुत गर्मी है, लेकिन फिर से एक बार यहाँ पे एक बार पकड़ा गया है telengana के तरफ से। और मैं टेम्परेचर चेक कर रहा था 33 डिग्री सेल्सियस राइट now अभी अभी, और यहाँ पर हवा में उड़ा दिया है।
यस, टेम्परेचर तो चेक किया है यहाँ पर, यहाँ पल्ले आया, लेकिन यहाँ पर टेम्परेचर दिख रहा है कुछ बढ़ता हुआ। यहाँ पर रेडर को आउट आउट द बाउंड किया है। कमाल का डैश, what डैश, मतलब पल्ले ने राइट कॉर्नर पे डीपली अटैक किया था, किक इनिशिएट की थी और टाइमिंग टैकल, डैश मूवमेंट कमाल का। राकेश संयोग आया है रेड के लिए, 9 रेड पॉइंट्स। अच्छा, सुपर 10 के लिए खाली 1 पॉइंट दूर है जनाब अभी फिलहाल।
जी हाँ, सुपर 10। और ये जब छोटी-छोटी नंबर्स रहते हैं ये खिलाड़ी को मोटिवेट करती है। यहाँ पे फिर से एक बार telengana के लिए सिर्फ यहाँ पे 4 खिलाड़ी मौजूद है। रेड लगाने के लिए आए हैं केतावत हनुमंतु। देखना है हनुमंतु साहब क्या करते हैं। 6 का यहाँ पे डिफेंस है, 3 चेन बना करके खिलाड़ी यहाँ पे इंतजार कर रहे हैं कि केतावत साहब आपको मैं पकड़ूंगा, लेकिन क्या होता है ये आने वाला सिर्फ 10 सेकंड बचाएगा। और क्या शानदार फोर्स के साथ अपने कोर्ट में वापस गए।
राइट कॉर्नर से इनिशिएटिव आया था, देख सकते हैं, मतलब एडवांस होल्ड करने की कोशिश, लेकिन हर बार एडवांस टैकल सक्सेसफुल नहीं होती नवनीत। अ, अगर एडवांस टैकल हो भी तो खुद पे इतना दम होना चाहिए कि खुद के दम पर वो टैकल सक्सेसफुल करे। एडवांस टैकल में आपको सपोर्ट मिले तो सपोर्ट की उम्मीद ना करे।
जी हाँ, सपोर्ट की उम्मीद ना करें, लेकिन ज़िंदगी में तो सबको सपोर्ट की उम्मीद होती है ना। और जब वो सपोर्ट नहीं मिलता तो हम शिकायत भी करते हैं, हाँ तुमने ऐसा किया वैसा किया, इस तरीके की बातें अक्सर होती है। गणेश यहाँ पे आए हैं।
ये कुछ खास कोशिश नहीं है क्योंकि telengana के टीम, अ, और प्लेयर्स भी जानते हैं कि बहुत ज़्यादा लीड गया है, लेकिन अभी तो फिलहाल ट्वेल्व मिनट्स थर्टीन मिनट्स ऑलमोस्ट बाकी है यहाँ पर। क्या यहाँ पर सुपर टेन कंप्लीट होगा, देखा जाए। और यस यस यहाँ पर कोशिश थी राइट इन की, thigh hold diving thigh thigh hold की, राकेश के ऊपर इनिशिएट किया था उन्होंने फुटवर्क पे। जैसे ही आगे बढ़े राकेश तो राकेश के ऊपर डाइविंग थाई होल्ड से एंकल होल्ड पे ग्रिप आई थी, लेकिन राकेश बच निकले वहां से। अच्छा प्रदर्शन। और यहाँ पर विशाल भारद्वाज को आउट किया, रिप्ले में कुछ मोमेंट निकल गया।
जी हाँ, कुछ मोमेंट्स वहाँ निकल गए और वहाँ पे राकेश का छलांग अच्छा था, विशाल चहल। और आपने कहा पहल जरूरी है, चहल जरूरी है। क्या मेघाली आप कुछ शायरी भी करती हैं, क्या कुछ कविताएं लिखती हैं? क्योंकि कितनी खूबसूरती के साथ आपने कहा ना, चहल भी जरूरी है, पहल भी जरूरी है।
थोड़ी बहुत कर लेती हूँ, थोड़ी बहुत लिख लेती हूँ, ज़्यादातर सुनती हूँ। मुझे बहुत शौक है नवनीत, पता नहीं क्यों, मतलब, अ, इंस्टा रील पे भी या यूट्यूब पे भी मैं शायरी सुनती हूँ और मैं पसंद करती हूँ शायरी सुनना, क्योंकि मैं, अ, जब खेलती थी मेरे टाइम पे तो ये सब मोटिवेट करते हैं, अपना मूड चेंज करते हैं ये सब चीज़ें। तो डिपेंड्स है कि आप किस की शायरी सुनते हो उस टाइम पे।
जी हाँ बिल्कुल, मेघाली आपका नाम और आपके नाम में मेघा यानी कि बारिश, बादल, तो वो जो बारिश होती है वो उससे मन शांत होता है और शेरो शायरी से भी मन शांत होता है।
ज़रूर बारिश से मन शांत ज़कील होता है, लेकिन बारिश बहुत खौफनाक भी, अ, साबित हुई है जब जब उन्होंने उसने बारिश ने रौद्र रूप धारण किया है। <laughs> तो जब कोर्ट में रौद्र रूप धारण करने की बात आती है तो कर लेती थी, लेकिन अभी फिलहाल अपनी कमेंट ही थोड़ी चल रही है नवनीत, तो सॉफ्टली चलने दो। यहाँ पर विशाल का प्रदर्शन ठीक ठाक है, पॉइंट लिया भी है, टैकल भी हुई है और एम्प्टी हैंडेड वापस भी गए।
जी हाँ, रौद्र रूप आपने कहा और और ज़रूरी है ना कि जहाँ पे जो ज़रूरत हो वहाँ पे वो हो। मैदान में तो आपको एकदम वो रौद्र रूप दिखाना ही पड़ेगा, लेकिन जब थोड़ा सा मैदान के बाहर आते हैं तो ज़िंदगी को देखने का जो नज़रिया होता है वो सॉफ्ट हो जाता है और वो आपके आवाज़ में, वो आपके कमेंट्री में झलक रहा है।
Thank you so much, it's big big compliments for me Navneet. इस बात पे एक चाय जरूर पियेंगे जब मिलेंगे हम तो।
जी हाँ, बयालीस और पच्चीस।
और उठा करके पटक सा दिया।
अच्छी टैकल थी, फ्रंटल ब्लॉक अच्छा था और सपोर्ट अच्छा था। What a combination, अच्छा कॉम्बिनेशन देखने के लिए मिला मुझे यहाँ पर। और गणेश की रेड है telengana से, अ, कुछ खास कोशिश नहीं कर रहे, मतलब, अ, उनको प्रेशर है chandigarh के डिफेंस का, जिस तरीके से यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे लेफ्ट कॉर्नर से गलती हुई है, अ, सेल्फ आउट हो गया लेफ्ट कॉर्नर, मतलब उनकी फुटवर्क इतनी तगड़ी थी कि डिफेंस थोड़ा डिसबैलेंस हो गया, left corner out of bound, self out हो गए।
जी हाँ, सेल्फ आउट, लेकिन यहाँ पे राकेश chandigarh की तरफ से, और मैं बीच-बीच में ना थोड़ा सा कंफ्यूज हो जा रहा हूँ क्योंकि देखिए chandigarh का जो मैप आप देखेंगे ना वो है बिल्कुल सैफरन ऑरेंज कलर का और telengana के कपड़े ऑरेंज है, तो मैं बीच में कंफ्यूज हो जा रहा हूँ। chandigarh 42 और 27 telengana।
इन जनाब की सुपर टेन तो कंप्लीट हो गई राकेश की, मतलब सोने पे सुहागा, दो दो रेडर, दो दो सुपर टेन chandigarh की टीम में। और ये सुपर टैकल सिचुएशन ऑन, पल्ले आया है, क्या होगा, पल्ले को रोक पाएंगे? अरे टी शर्ट और ये सुपर रेड, क्या ऑल आउट हुआ। Yes, three plus two five points, telengana comeback कर रही है। नवनीत, क्या रेड हुई बल्ले की।
जी हाँ, सुपर रेड यहाँ पे देखिए फिर से एक बार रिप्ले में हम देखेंगे और दो खिलाड़ी वहां पे जर्सी पुल भी हुआ है लेकिन मध्य रेखा को क्रॉस किया।
शायद pawan का थोड़ा सपोर्ट लेट आया, pawan सोच रहे थे कि मैं जाऊं ना जाऊं।
pawan pawan सोच नहीं रहे थे, pawan वहां पे रेफरी की भूमिका में एकदम कोर्ट के अंदर ऐसे देख रहे थे कि क्या हो रहा है और फिर ऐसे हाथों को ऊपर करके दिखाया कि आउट हो गए आप।
मैं, मैं कभी से बोल रही हूँ, मैं जिस, जब जब मेरी नजर जा रही है pawan के ऊपर, नवीन I can't control, मतलब खुद को रोक नहीं पा रही हूँ, इतनी हंसी आ रही है pawan का वो फेस देख के, उसका एटीट्यूड देख के। मतलब उ-, उस pawan ने इतने एक्सपीरियंस मैचेस, अम, खेले हैं, इतने टफ मोमेंट उस बंदे ने फेस किए मैचेस में, तो वो रिलैक्स है कि he knows कि अगर मैं रिलैक्स रहूंगी तो भी मेरी टीम खेल लेगी यार, डिफेंस में भी और रेडिंग में भी।
जी हाँ, और और telengana को अगर आप देखेंगे मेघाली तो उन्होंने कुछ हद तक वापसी की है। आपको याद होगा कि स्कोर एक वक्त 34 और 17 था और अगर आप उस पॉइंट से देखेंगे तो telengana को मिल गए हैं 15 पॉइंट। वहीं पिछले आ, उसी पीरियड के दौरान सिर्फ 8 अंक chandigarh को मिले हैं। गणेश यहाँ पर आए हैं, क्या करते हैं गणेश, क्या कुछ पॉइंट्स ले करके अपने टीम का जो फ्लो है, मोमेंटम है और उसको बेहतर से बेहतरी की तरफ ले जाएंगे। लेकिन फिलहाल गणेश एम्प्टी हैंडेड और यहाँ पर pawan आए हैं। ओवर टू you Meghali, आप बताइए क्या इस सीन में हो रहा है।
डू और डाई रेड यहाँ पर pawan की, और pawan तीन रेड पॉइंट pawan के।
नवीन, क्या मैं गलत हूँ? यहाँ पर डू और डाई रेड दिखा रहे और pawan से कुछ एक्शन नहीं हो रही है। क्या स्क्रीन पर कुछ गलत दिख रहा है कि डू और डाई रेड शुरू है या नहीं है? जिस pawan का एटीट्यूड, क्या बोनस लिया है pawan ने? नवनीत, डू और डाई रेड ये telengana से और कोशिश है पॉइंट लेने की। यहाँ पर बोनस ऑन यहाँ पर है। विशाल चहल की रेड chandigarh से।
जी हाँ, विशाल एक बार फिर से बयालीस और बत्तीस का स्कोर और सात मिनट से कम का खेल यहाँ पर बचा है।
बोनस पॉइंट तो लिया, बोनस का प्रयास तो किया है। डिपेंड है रेफरी के ऊपर, अगर उनको क्लियर लगा तो देंगे, लेकिन शायद से मुझे ऐसे लग रहा है कि बोनस नहीं था प्रॉपर। यहाँ पर यहाँ पर रेफरी कुछ कह रहे हैं, यहाँ पर telengana के प्लेयर्स भी कुछ डिमांड कर रहे हैं, लेकिन नहीं, कंटिन्यू मैच करेंगे यहाँ पर। डू और डाई रेड।
जी हाँ, और बिल्कुल डू और डाई रेड यहाँ पे गणेश आए और बयालीस और तैंतीस का स्कोर यहाँ पे डू और डाई रेड में सफलता मिली है गणेश को।
अच्छा टाइमिंग होल्ड किया था, लेकिन एडवांस था, बहुत ही एडवांस गए, मतलब ज़रूरत नहीं थी यहाँ पर एडवांस जाने की। रेडर बहुत ही बकलाइन के बाहर था। अगर आप डाइविंग होल्ड करते हो, डाइविंग एंकल होल्ड करते हो, तो उसका बेनिफिट रेडर को मिल सकता है अगर बकलाइन के बाहर हो तो, क्योंकि पोजीशन मिड लाइन की तरफ हो जाती है। लेकिन यहाँ पर पोजीशन chandigarh की बढ़ रही है। राकेश का अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पर अपने रेडिंग पॉइंट में स्किल ऐड करते जा रहे हैं और रेड पॉइंट भी ऐड करते जा रहे हैं। अच्छी किक की कॉर्नर पे।
जी हाँ, अच्छी किक, लेकिन यहाँ पर कौन है? पल्ले साहब। क्या पल्ले मल-, मल्लिकार्जुन कुछ और पॉइंट्स ला करके यहाँ पे chandigarh पे प्रेशर बना सकते हैं? नहीं, ये देखना है, क्योंकि अगर कुछ पॉइंट्स यहाँ पे लाएंगे तो वो जो नज़दीकियां हैं, ये जो नौ पॉइंट का डिफरेंस है वो और कम होगा। chandigarh पे शायद कुछ प्रेशर बने। और जैसा कि आपने कहा था मेघाली, इस मैच में निश्चित रूप से ये जो टीम है telengana की, वो वापस आ रही है।
नवनीत, जैसे कि मैंने कहा कि किसी भी टीम, टीम को आप अगर लूज टेकन ऑफ ग्रांटेड पकड़ोगे तो कभी भी वो खौफनाक साबित हो सकती है। लेकिन ऐसे मिस्टेक्स अभी होनी नहीं चाहिए, क्योंकि पाँच मिनट कम से कम बचे, फोर फोर्टी, फोर फोर्टी टू, तो, तो यहाँ पर ये ऐसी सिली मिस्टेक अगर होगी तो शायद से कम बैक नहीं कर पाएंगे telengana.
जी, क्या, क्या मस्त शब्द का आप, आपने प्रयोग किया, सिली मिस्टेक। क्या आप एग्जाम में कभी सिली मिस्टेक करती थी? लेकिन यहाँ पे कोई मिस्टेक नहीं गणेश के द्वारा। गणेश मध्य रेखा को क्रॉस करेंगे।
अच्छा, इसके नहीं, यहाँ पर बोथ आउट, रेडर और डिफेंडर दोनों। देखेंगे क्या एक्शन हुआ। हैंड टच का प्रयास, रेडर लॉबी में गया था, आउट ऑफ द कोर्ट, लेकिन डिफेंडर भी यहाँ पर आउट ऑफ द कोर्ट गया।
जी हाँ, 45 और 35 का ये स्कोर। और यहाँ पे देखिए विशाल यहाँ पे कोई चहल पहल नहीं कर पाए, उन्हों, उन्हें पकड़ा गया है।
चहल भी, भी नहीं, नहीं चलेगी, पहल भी नहीं चलेगी, चलेगी तो अपनी ही, ऐसे कुछ chandigarh का रेडर। तो यहाँ पर अच्छा मौका मिला उनको टैकल करने का, टैकल इनिशिएट किया, तुरंत सपोर्ट आया। और मैं कहूँगी अगर chandigarh के रेडर को इन्हें रोकना है तो कॉम्बिनेशन टैकल में आगे बढ़ना पड़ेगा, क्योंकि इनके जो रेडर है chandigarh के एक्सपीरियंस लेवल के है और उसका उपयोग वो कर रहे हैं, स्पीड खेल रहे हैं। और telengana के डिफेंस में थोड़ा कॉन्फिडेंस मुझे कम नज़र आ रहा है, हालांकि वो अभी कमबैक कर रहे हैं तो कॉन्फिडेंस बना, बढ़ाना पड़ेगा उनको।
जी हाँ, कॉन्फिडेंस की कमी, लेकिन कॉन्फिडेंस थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा। पल्ले यहाँ पर आए हैं, क्या यहाँ पर पल्ले मल्लिकार्जुन कुछ और कर पाएंगे? 5 का यहाँ पे घर है और इस घर में खलबली मचाने की कोशिश तो की गई है। chandigarh रेड में 44% की सक्सेस, वहीं पे 32% सक्सेस, यानी कि क्लियर 12% की डिफरेंस है और पॉइंट में भी वही डिफरेंस नजर आ रहा है हमें।
क्योंकि जब मैच के शुरुआत में उनको जो मौका मिला था वो telengana के डिफेंस ने गवाया, वो टैकल नहीं कर पाए chandigarh के रेडर्स को, वो पॉइंट नहीं ले सके chandigarh के डिफेंस में से। तो अगर फर्स्ट हाफ उनका देखा जाए telengana का तो, तो थोड़ा नर्वसफुल था, मतलब उम्मीद जो थी कि चंडी, chandigarh को जिस तरीके से telengana टफ फाइट देगी तो उम्मीद पे वो खड़े उतरे नहीं, लेकिन थोड़ा हाफ टाइम के बाद उन्होंने जो कमबैक किया है तो कमबैक करते जा रहे हैं। यहाँ पर रेडर सक्सेसफुल telengana का एक अच्छा शिकार chandigarh के डिफेंस में से।
जी हाँ, आप कमबैक की बात कर रहे हैं, लेकिन जो टाइम है वो भी बहुत कम बचा है, तो कमबैक के लिए अब इतने कम टाइम में क्या कुछ हो पाता है? सिर्फ 8 पॉइंट का डिफरेंस है, वो देखना होगा। pawan आए हैं और pawan बोल रहे हैं कि पकड़ोगे क्या मुझे, वहां पे बोनस लेके गए शायद।
बोनस लेके गए नवनीत। एक बात जरूर कहूंगी, चलो खुदा ना खास्ता यहाँ पर अगर सुपर रेड हो जाए, चलो chandigarh ऑल आउट हो जाए, kabaddi है, कुछ भी बता नहीं सकते क्या एक्शन विद इन अ सेकंड देखने को मिले। यहाँ पर पल्ले की रेड है, कोशिश करे डीप जाने की, लेकिन बहुत डीप गए और अच्छा combination tackle, what tackle, combination tackle तुरंत ही आया। यहाँ पर अटैक किया पल्ले ने, राइट इन पे यहाँ पर देख सकते हैं pawan के ऊपर सीधा अटैक किया और लेफ्ट इन जो है वो डाइविंग एंकल होल्ड पे आया और कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया, अच्छी टैकल।
अच्छी टैकल, शानदार टैकल, सैंतालीस और सैंतीस का स्कोर, एक मिनट छब्बीस सेकंड का खेल। और pawan हर एक मैच में अगर ऑल prokabaddi लीग एडिशन की बात की जाए तो 9.4 पॉइंट्स प्रति मैच, ये एक अच्छा आंकड़ा माना जाता है क्योंकि 10 पॉइंट डबल डिजिट में लगभग। और pawan यहाँ पे रिलैक्स करते हुए, यहाँ पे देखते हुए अपने दोस्तों को, और पूरा मौका है ना, आप आगे देख सकते हैं अपने प्रतिद्वंदियों को भी और पीछे मुड़ करके दोस्तों को भी। इतना डिफरेंस है कि कोई सीरियसनेस उतनी है नहीं। एक मिनट से कम का खेल। गणेश यहाँ पर आए, गणेश रमावत लगातार किक लगा रहे हैं, सोच रहे हैं कि कुछ तो पॉइंट्स लाए, कुछ तो यहाँ पर पॉइंट्स ला करके वो जो डिफरेंस है 10 पॉइंट का उसे कम किया जाए। मेघाली।
यस, पूल में होने वाली हर मैच इंपॉर्टेंट है, स्कोर डिफरेंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन अभी तो मैच खत्म होने के पायदान पे ऑलमोस्ट ये pawan की लास्ट रेड हो सकती है नवनीत, तो chandigarh तो ऑलमोस्ट विन हो चुका है।
जी हाँ, ऑलमोस्ट विन क्या मतलब कभी-कभी होता है ना कि टिकट आपकी कट जाती है पर आपको आपका टिकट मिलता नहीं है, आपके फोन पर सेंड नहीं किया जाता, बस वही बात है। आपके दोस्त ने कह दिया है कि मेघाली मैंने आपकी टिकट ले लिया, आप बोल रहे हैं कि वो भेज दो ना मेरे फोन पे, बस वैसा ही कुछ साइन करना बचा है।
साइन करना बचा है, लेकिन यहाँ पर एक रेड telengana को मिल रही है। चलो pawan ने एक मौका दिया, चलो आपकी भी एक रेड हो जाए, ले लो कितने पॉइंट लेने हैं हमारे डिफेंस में से।
जी हाँ, यहाँ पे पूरे अगर पांच के पांचों को खत्म भी कर दिया जाए तब भी सात ही पॉइंट मिलेंगे, लेकिन कहाँ से खत्म होते हैं। वहां पे हनुमंतु को पकड़ लिया गया है और मैच समाप्त। 48 और 37 से ये फुल टाइम विसल बजेगा।
फुल टाइम विसल बजेगा नवनीत, लेकिन pawan Sehrawat अगर डिफेंस में ऐसे ही खेलता रहा तो ये फुल टाइम स्कोर एक बार देखेंगे, chandigarh 48 और telengana 37। अच्छे मार्जिन से chandigarh ये मैच जीती है। लेकिन मैं एक बात कहूंगी, अगर pawan Sehrawat अगर ऐसे खेलते रहा तो उसके रेड स्ट्राइक रेट में के बावजूद टैकल स्ट्राइक रेट भी बढ़ते हुए नजर आ जाएंगे।
जी हाँ, यहाँ पे फुल टाइम स्कोर देखेंगे 28 और इक्कीस, इक्कीस, ये रेड पॉइंट्स है, टैकल पॉइंट्स में 13 और 9, और दोनों टीम दो दो बार ऑल आउट हो गई। उसका फायदा ये हुआ है कि दोनों को 4-4 पॉइंट मिले, एक्स्ट्राज में 3-3। सुपर रेड और सुपर टैकल देखने को मिला है telengana की तरफ से। पल्ले मल्लिकार्जुन की बात करेंगे, 13 बेस्ट रेडर और वहां पर बेस्ट डिफेंडर विशाल भारद्वाज।
विशाल बहुत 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 ही बड़ा नाम है प्रो लीग में, बहुत ही प्रोफेशनल प्लेयर वो माने जाते हैं। अच्छा परफॉर्मेंस विशाल भारद्वाज का है, अच्छे अच्छे रेडर उनके सामने खेलने के लिए डरते हैं। और ये सक्सेसफुल रेड स्ट्राइक रेट देखा जाए तो बहुत ही डिफरेंस नजर आ रहा है telengana और chandigarh के बीच में। टैकल में भी बहुत बड़ा अंतर है, जितने आपने इनिशिएट किए उसमें सक्सेसफुल आप कितने बार किए तो उसमें भी chandigarh का पकड़ा भारी है। डू और डाई रेड में भी इक्वल है, लेकिन बोनस पॉइंट्स देखे जाए तो ज्यादा लिए हैं chandigarh ने।
इसके वजह से आज chandigarh की बड़ी जीत इस मैच में।
जी हाँ, और chandigarh तो शुरुआती क्षणों में इतना ज़्यादा डिफरेंस बना ली थी कि ऐसा लगा कि लगभग 60-70% जो बाद का गेम रहा है वो तो बहुत ज़्यादा रिलैक्स किया, और उस रिलैक्स करने के बावजूद chandigarh को मिली है यहाँ पे प्रॉपर प्रॉपर 11 पॉइंट्स के डिफरेंस से एक बड़ी जीत।
बहुत ही बड़ी जीत है, लेकिन नजरें टिकी रहेगी आगे के परफॉर्मेंस के ऊपर। जिस तरीके से अ, pawan रिलैक्स होके खेल रहे थे, वो उनके गाड़ी का ईंधन बचा रहे थे कि नेक्स्ट अगर अ, ब- बड़ा मुंह आ जाए कार के लिए तो किस तरीके से मुझे टेक ऑन करना है, टेक ऑफ करना है आगे फ्लाइट।
जी हाँ, और मैच के बाद वो होता है ना कि जब पार्टी हो जाती है तो एक बार थोड़ा सा उस जगह को क्लीन किया जाता है, तो जो अगला मैच होगा उसके लिए यहाँ पर सफाई चलते हुए मैट्स की निरीक्षण परीक्षण। और इस शानदार मैच के बाद हम आप सभी दर्शकों को अलविदा कह रहे हैं। थोड़ी देर में 8 बजे फिर से आपके साथ जुड़ेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, और मेघाली आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया।
थैंक यू नवनीत, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया नवनीत।